दोस्तों, आज के इस वीडियो में Glyciphage S R one tablet को लेकर बात करने वाला हूं। इस टैबलेट का यूजेस, डोजेस, प्राइस और ये टैबलेट यूज़ करने से क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, यही सारे बातें इस वीडियो में करने वाला हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो कहना चाहूँगा ये Glyciphage S R one tablet किसी डॉक्टर के सलाह से ही यूज़ करना चाहिए और ये टैबलेट ज़्यादातर मेडिकल शॉप या केमिस्ट्री शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और अगर हम बात करें इसका कंपनी की, तो दोस्तों Franco Indian pharmaceuticals private limited company ने लाती है इस टैबलेट को। और अगर हम बात करें इसका एमआरपी की, तो दोस्तों 10 टैबलेट का एक स्टेप होता है, एक स्टेप का कीमत है चालीस रुपये, फोर्टी रुपीज़ ओनली, और ये कीमत फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं ये Glyciphage S R one tablet में क्या-क्या कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, इस टैबलेट में जो कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो है metformin hydrochloride sustained release tablets IP one gram, जो कि इस टैबलेट का यूज़ होता है शुगर लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए। अगर आप मधुमेह का पेशेंट है यानी शुगर का पेशेंट है तो आप ये Glyciphage S R one tablet use कर सकते हो। शुगर लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए ये टैबलेट काफ़ी इफेक्टिव है दोस्तों। और अगर हम बात करें ये Glyciphage S R one tablet use करने का क्या डोज होना चाहिए, तो दोस्तों ज़्यादातर पेशेंट के लिए सुबह को खाना खाने से पहले आधे से एक टैबलेट प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर। और अगर हम बात करें ये Glyciphage S R one tablet use करने से क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, तो दोस्तों इस टैबलेट का कई साइड इफेक्ट है, जैसे कि धुंधली दृष्टि, तेज धड़कन, सीने में दर्द, मतली या उल्टी, इसके अलावा दस्त या पेट दर्द, भूख कम लगना, सर दर्द, पेट की गैस, अपच, इसके अलावा मुंह का टेस्ट बिगड़ना, इनमें से कोई भी प्रॉब्लम दिखाई दे सकता है यदि पेशेंट को ये Glyciphage S R one tablet suit ना करे तो। यदि आपको ये Glyciphage S R one tablet use करने से कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे या गंभीर कोई समस्या हो तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल ना कीजिए और तुरंत किसी डॉक्टर से संपर्क कीजिए। तो दोस्तों यही था Glyciphage S R one tablet को लेकर कुछ जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।